हेलो दोस्तों वेलकम डो माई चैनल अनम लॉजिक दोस्तों अगर आपके उपर कोई भी कॉपी राइड स्टाइक लगा देवें और आप उसको कॉंटर नोटिफिकेशन करने के बाद अगर आप वो केस जीच जाते हो तो आपको कैसा फील होगा ज़स्तों यह जो कल की बात ह किती तारीक है? चार तारीक है? कल पांस तारीक हो यह असर दोस्तों मुझे यूटूब की तरफ सएक मेल आता है कि आपके जो वीडियो है वो आपिस दे दी गई है अगर आपने अपने चैनल में से डेलिट नहीं किया तो वो यह वो जो वीडियो है जिसके उफर मेरा राइड स्टाइक लग चुका है और ये तीन मेने तक रहेगा दोस्तों अगर किसी का यूटूब चैनल कभी ऐसा होता है तो उसके तो पाओं के निशी से जमीन किसक जाते हैं कभी उसके साथ में ऐसा तो दोस्तों उसको अगर 101% शूर होता है ना कि बाई मैंने जो वीडियो बनाया है वो बिल्कुल सही है और 101% सही है तो दोस्तों वो क्या करा लड़ेगा वो वो के श को लड़ेगा दोस्तों 365ät Cindy चैनल है मैं तब वो मुझे return कर दिया है तो दोस्तो उसको मैं वीडियो के last में आपके सामने ही monetize करके भी बताऊँगा किस तरीके से वो वीडियो में पहले copyright का strike था अब वो strike हड़ चुका है और वीडियो वापस मुझे मिल गई है और मैंने उसे monetize भी कर दिया है तो दोस्तो अब देखिए दोस्तो किस तरीके से देखिए अब मैंने क्या किया था कैसे मैंने लड़ा था कैसे मैंने बात की थी YouTube से कि भाई यह जो वीडियो बनाए मैंने सही बनाए करके सारा completely process इस वीडियो में उसके भाई दोस्तो आप किस तरीके से यूटूब से बात करना है और किस तरीके से genuine reason बताना है और सबसे अच्छी बात यह है दोस्तो कि वो genuine reason को यूटूब समझता भी है और उसके बाद वो क्या करता है कि आपके जो उसके content notification है उसको except भी करता है वो कैसे accept करता है वो भी इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा तो अब भी तक आपने अनम लोजी को subscribe नहीं किया है तो सबसे पहले subscribe कीजिए क्योंकि आपका भाई ऐसे ही interesting वीडियो आपके लिए बनाता रहता है तो आप सबसे starting से मैं लिखे जाता हूँ जब मैंने पहली बार counter notification किया था वैसे तो सबसे पहले जो counter notification किया था वो मैंने computer से किया था और उसका skin recording मैंने नहीं लिया है वैसे तो YouTube पे आपको मिल जाएगा कि सबसे पहले आपको counter notification कैसे करना है करके ठीक है उसके बाद counter notification जब से सबसे पहले मैंने किया था तो उसके बाद मुझे YouTube की तरब से एक mail आया था तो दोस्तो आप देख सकते हो कि 14 जुलाई यहाँ पर date भी मैं आपको बता देता हूँ 14 जुलाई को मुझे सुबा सुबा mail आता है कि मैं घबरा गया कि मेरा जो एक वीडियो है वो टेक डाउन कर दिया गया है यानि कि copyright strike की वज़े से तो दोस्तो यह देखिए strike आ गया है मेरे उपर यहाँ पर आप देखिए 14 जुलाई को मैंने क्या किया था counter notification दाल देता क्योंकि मैं अपनी तरब से इद्दम शौर था तो यहाँ पर मैंने counter notification दाल दिया था वो वीडियो मैंने बना नहीं पाया माफी चाहता हूं उसके लिए वैसे तो आपको YouTube के उपर बहुत सारी वीडियो मिल जागी एक बार देख लेना लेकिन यह वीडियो को देखना क्योंकि यह वीडियो बहुत जादे important है आपके लिए counter notification करने के बाद YouTube ने मुझे क्या किया 15 तारी को यहाँ पर देख सकते हो 15 जुलाई को यहाँ पर date के साथ में मैं आपको बता रहू और उसके बाद आपका क्या होगा प्रोग्रेस होगा उसके बाद 15 जुलाई को यह automatic तो mail आ गया ठीक है automatic का mail का मतलब यह होता है कि वहाँ पर कोई बेठा हुआ नहीं रहता है जैसे ही आप counter notification दालोगे उसके 5 मिनिट के बाद यह तुरंत ही दोस्तो यह mail आपको आपको क्या करना है रिवीव में हो जाएगा उसके बाद आपको जवाब मिलेगा करके ऐसा mail आ जाएगा आपको उसके बाद दोस्तों 15 ही जुलाई को मुझे और एक और mail आता है और उसमें देखिए क्या बोला जाता है कि भाई आपने जो counter notification किया है ना वो बराबर नहीं क आपको क्या है कि यह जो आपने किया है ना unfortunately it's unclear to us यानि कि आपने जो बता है ना वो clearly नहीं है और समझ में नहीं आ रहा है आप क्या कीजिए अगर आपको counter notification filing करना है तो आपको valid reason बताना पड़ेगा क्यों लग रहा है कि यह fake है करके उसका reason बताना पड़ेगा तो यह 15 YouTube.com करके यह email idea उसके ओपर मैंने mail लिखा जो के आपको screen के ओपर दिख रही होगी तो यहाँ पर मैं अभी sent में जाता हूँ यानि कि मैंने जो mail उनको send किया ना वो mail के उपर जाता हूँ यहाँ पर देखिए 15 जुलाई को मैंने उनको में वो किया था ठीक है mail किया था तो द यानि कि मैं खाली इतना बोल रहा हूँ कि यह जो वीडियो उसमें मेरी खुद की वोईस है और यह जो इस्ट्राइक है कंप्र हंड्रेट एन वन परसंट क्या है यह मैंने उनको क्या किया था mail किया था और mail ID भी आप देख लीजिए यहाँ पर copyright at youtube.com को मैंने किया था यह future आपको काम आ सकता है इतना लिखने के बाद दोस्तों मैंने अपना यहाँ पर phone name दाला उसके बाद email address दाला उसके बाद physical address दाला उसके बाद telephone number बेरा खुद का दाला उसके बाद video URL दाला उसके बाद दोस्तों video ID दाला video ID दोस्तों वो होती है जो easy quality के बाद जो होता है न वो यह video ID होती है तो दोस्तों यह video ID दालने के बाद उसके बाद यह सारी चीज़े दोस्तों मैं description में आपको दे दूँगा यह formality होती है यह सारी copy करके आपको क्या करना है पेश्ट कर देना है उसके बाद यहाँ पे आपको क्या करना है उसके बाद यहाँ पे आपको क्या लगता है कि 101% में शोर हूं तो इसका में रिजन यहापे डालना है इतना छोटा आपको लिखना नहीं है ठीक है यह मैंने छोटा लिख दिया था तो मुझे तुरंत ही उसने क्या किया किया कि मैं 15 जुलाई को दूस्तों में को मेल करके बोल देते हैं यहाँ पर अभी मैं यहाँ पर मैं अभी सेंट के उपर चले जाता हूं और यहाँ पर मैं सेंट के उपर चले जाता हूं और यहाँ पर मैं आपको बताता हूं एक मेल किया 19 जुलाई डेट आपको दिखा देता हूं यहाँ पर उपन किया और यहाँ पर मैं डेट आपको बता देता हूं 19 जुल क्या लिखके बोला है कि my video was completely with my own voice यानि कि यह जो वीडियो है इसमें जो voice है वो खुद मेरी है और I am 100% sure that this copyright strike is completely fake यानि कि मैं 101% sure हूँ कि यह जो copyright strike है वो completely fake है अब reason पहले तो खाली इतना लिखा था तो YouTube ने क्या किया था reject कर दिया था क्योंकि उसको valid reason नहीं लिखा अब मैं reason बता रहा हूँ उसको ठीक है अगर आप भी counter notification करोगे YouTube की तरफ से तो आपको reason बताना पड़ेगा और यहाँ पर because यानि because यानि क्योंकि मैं reason बता रहा हूँ it was for a education purpose मैंने जो वीडियो बनाया था मुझे अच्छी तरह याँ देखे मैं किस मकसद से अपना जो वीडियो है वो बनाता हूँ यानि कि मैंने ये जो वीडियो बनाया था education के परपस के हिसाब से बनाया है this video content fair use policy यानि कि जो content मैंने इस्तेमाल किया ये वो fair use policy के अंदर आती है if anyone has अनि अब उसके बारे में बता रहा हूँ कि कैसे fair use policy में आती है if anyone has any problem with idfc first bank app यानि कि अगर किसी को भी idfc first bank application से problem होती है तो फिर वो क्या करेगा वो idfc first bank customer care से बात करेगा ये मेरा education purpose था यानि कि जो application से अगर किसी भी बन्दे को problem होती है तो वो क्या करेगा कि he can talk to his idfc first bank customer care यानि कि customer care से वो बात कर सकता है तो i think i haven't violent any policy और मुझे लगता है कि मैंने किसी भी policy को violent नहीं कि customer care number बताना कोई भी policy को violent करना नहीं होता है ठीक है यह मैंने ऐसा लिखा उसको idfc first bank app available on google play store and in this app the customer care number of idfc first bank has been given यानि कि मैं उसको youtube को यह समझाना चाहरा हूँ कि यह जो application idfc first bank application यह available है google play store के उपर और यह जो इसमें कि है कि इनकी जो application के अंदर खुद इन्होंने customer care number दिया हुआ है यह मैं उसको बोलना चाहता हूँ तो जैसे कि which i have told in my video मैंने बस उनका customer care number बता है बस ऐसे ही मैंने उसको उनको समझा है कि मैंने तो बस अपनी वीडियो में यही बता है कि उनका customer care number क्या है अगर किसी को भी idfc first bank से अगर application प्रॉब्लम हो तो वह उसके application पर जाके उसके customer care से बात कर सकता है तो उनकी problem solve हो जागे और यह एक education purpose है ठीक है तो दोस्तों आए उसके बाद मैंने यह लिखा आए हमबल लिखे वैसे यानि कि मैं आपसे एद्दम नियायती है आज इसी से यह request करता हूँ कि आप मेरे वीडियो को वापिस से चेक कीजे करके इतना मैंने जैसे ही लिखा तो यूटूब को समझ में आ गया कि यह बंदे ने जो reason बताया है वो बेदम जेन्यूने तो उसने क्या किया कि 19 जुलाई को यहाँ पर मैं आपको date भी बता देता हूँ 19 जुलाई की रात को ने और मुझे यह लिखा कि तुमारा जो counter notification है यह तो यानि कि दूसरे दिन मुझे mail आ जाता है क्या बोल के आता है कि thank you for your counter notification it has been forwarded to the party that send the takedown notification यानि कि आपकी जो counter notification है दोस्तों वह accept कर ली गई है और सामने वाली party को भेज दी गई है अब उसको क्या है कि 10 से जो 10 से 14 दिन जो business days होते है दोस्तों उसमें क्या है कि उसको evidence submit करना पड़ेगा अगर वह evidence नहीं दे पाएगा तो आपका वीडियो कहें कि वापिस आपको दे दिया जाएगा और उसने evidence दे दिया और वह genuine तरीके से वह समझाता है YouTube को तो दोस्तों अगर वह genuine है और genuine copyright strike है तो दोस्तों फिर वह copyright strike आपके इसमें 3 मैने तक रहेगी तो दोस्तो YouTube ने यह accept कर लिया और यह accept करने के बाद फिर मैंने वीडियो दालना start किया तो दोस्तों यह क्योंकि मैं खुद घबरा गया था क्यों आपको यह पता है कि भाई अगर किसी के पास ऐसा copyright strike आ जाता है तो उसको कितनी घबराड होने लग जाती है तो उसके बाद मैंने फिर व पूलंगन नहीं किया और किसी को भी ना कोई थैस पोचाया ना कोई गलत बात किया मुझे शोर था इसके लिए मैंने कॉंटर नोटिफिकेशन कर दिया था ठीक है उसके बाद दोस्तों जैसे ही यह मैंने इसने accept कर लिया YouTube ने तो फिर इसके बाद मैं चिंता मुक्त हो गया अब यह चेक करेगा और में को ऐसा लग रहा था अंदर अंदर से कि भाई 60-40% लग रहा था कि भाई मैं सही हूं ठीक है उसके बाद दोस्तों उसके बाद मैंने वीडियो वगेरा दालने स्टार्ट किये और कल का दिन दोस्तों कल तीन तारीकों मुझे एक मेल आता है और नहां पर लिग दिया जाता है कि the following वीडियो है have been restored unless you have deleted them यानि कि आपका जो वीडियो है वो हमने restore कर दिया है आपको वापिस दे दिया गया है यानि कि मैं case जीत गया हूं वो सामने वाले ने evidence दिया नहीं है आप case जीत चुके और आपका जो वीडियो वो आपको दे दिया किया और मेरा जो एक वीडियो जो रन पर था और वो मुझे वापिस मिल गया है तो दोस्तो इस तरीके से आपको क्या करना है mail करना है अच्छी तरह समझाना है YouTube को और उसके बाद दोस्तों आपको क्या-क्या लिखना है वो भी मैं आपको समझा देता हूं ठीक है अगर आपको लगता है वही चीज आपको बताना है ठीक है और छोटा मुटा आपको नहीं दालना है यहाँ पर देखे मैं सेंट में चला जाता हूं और आपको क्या-क्या चीजे लिखते हैं वो आप मैं आपको समझा देता हूं यहाँ पर देखिए सबसे पहले मैं यह दाला था कितना छोटा मैंने लिखाया था ठीक है और थोड़ा बोल्ड कर लेना और अंडरलाइन दाल देना ताकि यूटूब को हाइलाइट हो जावे कि यह बंदा यहाँ पर क्या कहना चाहता है तो पहले मैंने बहुत थोड़ा लिखा था कि यहाँ पर जो डियर टीम लिखोगे उसके बाद यहाँ पर जो आपको रिजन लिखना है न दूस्तों वो इद्दम ही किलियर लिखना और इदम अच्छी तरीके से और साफ सुतिरी तरीके से आपको लिखना है ताकि यूटूब को किया कि पिल्ली बार में समझ में आ जाए ठीके यह इतना छोटा सा लिखा तो उसको समझ में नहीं आए इसको ऐसा लगा कि यह बराबर इसने बराबर वो नोटिफिकेशन बराबर नहीं दिया है तो इस वज़े से किया है कि हम इसको एकसेप नहीं करें उसके बाद यह इतना लिखने के बाद इतना लिखने के और आपको अच्छी तरह पता होगे कि आपने वीडियो में क्या-क्या चीजे यूज करिये, क्या नहीं यूज करिये, वो आपको पता है, ठीक है, और मैंने क्या यूज करिये, नहीं यूज करिये, वो मुझे पता था, इसके लिए मुझे ऐसा लगता था, कि भाई मैंने जो और कोई भी policy को वाइले नहीं किया है यह मैंने YouTube को क्या है कि समझा दिया है दूसरी एक और चीज कि अगर आपको English नहीं भी आती है ना दोस्तो मुझे भी कोई इत्ती खास English नहीं आती है तो आपको English नहीं भी आ देना आप Google Translation का इस्तेमाल कर सकते हो वहाँ पे आप Hindi में ल दाले हो यानि कि आपने जो Google AdSense पे दाला है वह address यहां पे आपको दाल देना है आपका telephone number दाल देना है और आपका video का URL दाल देना है और उसके बाद यह video ID दोस्तों यह इसके बाद के जितने भी number होते है वह video ID होती है दोस्ती दोस्तों ठीक है तो यह video ID आपको दालने के जो Google AdSense के उपर है दोस्तों वही नाम आपको यहां पे दाल देना है अगर इधर पर आपने capital में दाला है उपर तो नीचे भी आपको क्या करना है capital में दाल देना है तो यह सारी चीज़े वह इसी copy कर लेना है खाली एक चीज का धहन में रखना है यहां पे note में ना मेरा tech क चैनल है तो दोस्तों अगर आपका कोई cooking का चैनल है तो आप cooking का चैनल लिखिए मेरा tech के है तो मैंने लिखा कि I am making tech videos with facecam यानि कि मैंने क्या क्या है मेरे जो videos मैंने बना है वो facecam भी बनाता हूं मेरे video और मेरा tech का चैनल है कभी कबार मैं क्या करता हूँ voice ever भी कर देता तो दोस्तों यहां तक के तो आपको लिखना है अपने अपने हिसाब से लेकिन यहां से आपको copy करके क्या करना है मैं description में दे दूँआ सीधा copy करके वहां पे paste कर देना है यह उनका तरीका होता है ठीक है लेकिन starting में dear team के बाद है आपको YouTube को अच्छी तरह समझाना पढ़े तो दोस्तों जैसे उसको अच्छा लगा तो उसने क्या किया दोस्तों directly उसने कल के दिन मुझे mail बेज दिया है कि भाई आपका जो वीडियो है वो restore कर दिया गया है अगर आपने अपने channel में से delete नहीं किया है तो आप उसे इस्तेमाल कर सकते हो और monetize कर सकते हो तो दोस्तों मुझे बहुत ज़्यादा खुशी हुई है अब मैं आपको वहाँ पे लेके चलता हूँ वहाँ पे monetize करके भी आपको बता देता हूँ और आपके सामने ही monetize करूँगा मैं तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो कि यह मैं monetize कर देता हो यहाँ पे monetize के बटन के ओपर जाऊ सब्सक्राइब दोरे बक्राइब एक 1820 रावन करना जाता है तो आपको क्या है के लड़ना बेहाद हangen लगता है तो आपैक बार बौल डाचứ, होते हैं च्छाहते हैं कि आपको ख़बते हैं कर बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं कि जलते हैं यह कुछ होता है में रोच position बना आ फीक का आपने सिटराइक क्षी अगर आप सही होगे तो वो स्ट्राइक खुद बाखुद हड जाएगा तो आपको फिकर करने की जरूरत नहीं है ठीक है लेकिन एक बार आपके मन में जो चल रहा होता है आप किस वज़े से क्या रीजन है वो आपको एक बार यूटूब को समझाना पड़ेगा वो भी मेल के तो उसे आप अगर डर के मारे बेड़ गए और आप नहीं समझा पाए तो दोस्तों फिर कुछ नहीं हो सकता वो तीन मेने तक आपके इसमें स्ट्राइक रहेगी और तीन मेने में आपको ये सूचना पड़ेगा और दो स्ट्राइक नहीं आजावें ताकि आपके चैनल को खत्रा नहीं हुआ है तो इसके लिए क्या है कि आप content notification दे दीजिए और आप YouTube को समझाईए कि इस कारण की वज़े से क्या है कि हम में को ऐसा लगता है कि यह जो fake strike आया है वो fake strike है ठीक है तो उसको समझाई है अगर समझ जाएगा तो आपका accept कर लेगा और 10-14 दिन के अंदर जो वीडियो है वो return दे देगा और सामने वाला वाकिय में genuine reason दे रहा है उसको YouTube का evidence दे रहा है सारी चीज़े दे रहा है तो दोस्तों इसमें फिर हम कुछ भी नहीं कर सकते हैं फिर आपका जो copyright strike है वो strike रहेगा ठीक है तो इस तरीके से mail करने का तरीका मैंने आपको समझा दिया है और वो जो बाकी के आपको लिखना है वो मैं description में दे दूँगा लेकिन जो उपर के जो चीज़े वो आपको YouTube को अच्छी तरह समझाना पड़ेगा वो मैं आपको बता देता हूं ठीक है किसी का copy नहीं करना है सिंपल सा आपको जो ऐसा लगता है कि इस वज़े से यहां पर देखे उनको सेंड गिया तो उनको समझ में नहीं आए उनको अनके लिया लगा ठीक है लेकिन जैसे ही मैंने मेरे हिसाप से मैंने बात किया और मुझे यह तो जैन्यून है और यह topic भी genuinely है सारी चीज़े जन्यून है तो फिर बंदे ने क्यों strike दिया ठीक हम तो य ये सारी चीजे में ने ये उसको लिखके भेजा यूटूब को तो यूटूब समझ गया और उसने मेरा एक्सेप कर लिया और उसके बाद 10-15 दिन के बाद दोस्तो मेरा जो वीडियो है यूटूब ने वापिस कर दिया है तो दोस्तो ये आपको गबराने की बिल्कुल भी ज अगर फेक कॉपिराइड इस चाहिए तो आप अपने चैनल को इस तरी की से बचा सकते हो तो दोस्तो अगर वीडियो अच्छा लगा आपको नॉलेजबल लगा तो मेरे चैनल को लाइक शेर एंड सब्सक्राइब जरूर करना